Hello kids, good morning, how are you all? I hope you all are fine. बच्चों हमने हमारी जो हिंदी की last class थी, उसमें I say I nuk वाली मात्रा को complete कर दिया है, जिसमें हमने सबसे first एक वर्ण वाले शब्द, फिर दो वर्ण वाले, तीन वर्ण वाले और चार वर्ण वाले शब्दों को बनाना सिखा, फिर हमने उस चैप्टर की रीडिंग की और फिर हमने उसका question answer सही गलत और सही शब्द चुनों complete कर दिया है, अभी मैं आपको एक नई मात्रा सिखाने जा रही हूँ, जो की है O से ओखली, है ना, A से एडी मात्रा के बाद में I say I nuk, और फिर O से ओखली की मात्रा होती है, सबसे first अपन date write करेंगे, today's date 20, one month and 2021 year, फिर आपको heading लिखना है O की मात्रा, O की मात्रा का sign कैसे होगा, जो शब्द है वो यहां लिखा जाएगा, फिर पिछे एक line खीची जाएगी और उसके उपर मात्रा की जाएगी, यह O से ओखली की मात्रा है, तो आज हम जितने व्यंजन हैं उन पे O की मात्रा लगाना सीखेंगे, इस इतना स्टार्ट करेंगे, सबसे first है कर, सबसे first क्या है, सबसे first है कर, कर, प्लस, O की मात्रा, क्या हो जाएगा, को, सका उचान क्या हो जाएगा, को, फिर एक लाइन को छोड़ कर, क के बाद में, ख, प्लस, O की मात्रा, को, फिर next, ग, प्लस, O की मात्रा, को, फिर ग, ग, प्लस, O की मात्रा, को, फिर कौन साएगा बन, च, प्लस, O की मात्रा, च, प्लस, O की मात्रा, क्या हो जाएगा, च, फिर च की बाद में, छ, सी छत्री वालाज, फिर O की मात्रा, च, फिर, ज, प्लस, O की मात्रा, ज, फिर, प्लस, O की मात्रा, ज, प्लस, O की मात्रा, ज, पे O की मात्रा लग जाएगी, तो क्या हो जाएगा, ज, फिल जहकी बाद में आएगा त है ना त लस ओकी मात्रा टो फिल द लस ओकी मात्रा ठो फिल द की बाद में कौन सा बन आता है धः धः प्लस ओकी मात्रा टो फिल द की बाद में आता है न न प्लस ओकी मात्रा नू फिल इसके बाद में गौन आता है धः धः प्लस ओकी मात्रा तो फिल द प्लस ओकी मात्रा थो फिल द प्लस ओकी मात्रा दो धः प्लस ओकी मात्रा दो न प्लस ओकी मात्रा नू फिल न की बाद में कौन सा बन आता है धः प्लस ओकी मात्रा पो फिल प्लस ओकी मात्रा दो फिल प्लस ओकी मात्रा दो फिल ब के बाद में आएगा ब ब प्लस ओकी मात्रा दो म प्लस ओकी मात्रा दो फिल इसके बाद में है य से यग्य तो य पे य प्लस ओकी मात्रा लग जाएगी तो हो जाएगा यो यह के बाद में आता है र र प्लस ओकी मात्रा रो लग प्लस ओकी मात्रा लो वग प्लस ओकी मात्रा वो फिर श के बाद में श शटकौन वाला फिर ओकी मात्रा शो फिर श से सफेरा वाला श पे ओकी मात्रा लग जाएगी तो सो फिर ह प्लस ओकी मात्रा हो श से शत्री वाला श फिर इस पे ओकी मात्रा लग जाएगी तो सो त्र पे ओकी मात्रा लग जाएगी तो त्रो फिर ग्य ग्य पे ओकी मात्रा लग जाएगी तो ग्यो इस तरह से आपको कसे लेकर पूरा ग्य से ज्यानी तक पे ओकी मात्रा को लगाना है और एक-एक शब्द का उच्चारन करना सीखना है तो आज आपको सबको अपनी हिंदी की योड़ बुक में ये वाला काम करना है ठीक है ओके वाबाई टेक कियर